Hello guys, मैं राजकुमार धाकड़ स्वागत करता हूं आपका Raj Agriculture Education channel में। दोस्तों, आज हम assistant director of agriculture MPPSC Indore 2009 का जो question paper है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को हमने इसलिए रखा है कि इसमें कोई हमको कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट और हाई लेवल के क्वेश्चंस हमको मिले हैं। तो जो ऐसे क्वेश्चंस क्या होते हैं दोस्तों, जो रैंक डिसाइड करने में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन पर। दोस्तों, जिनमें एग्जाम क्रैक करने का जुनून है वो इसको पूरा देखेंगे, क्योंकि कोई भी पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है। हम मेन क्वेश्चंस के साथ साथ इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन पर। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? Total number of principle of farm management. दोस्तों, ऊपर है फार्म मैनेजमेंट के कुल कितने प्रिंसिपल होते हैं। तो दोस्तों, जो बुक्स में अभी तक 6 दिए हैं, गूगल पर भी 6 ही दिए हैं। तो इसका जो कितने होते हैं, एग्जैक्ट करेक्ट आंसर तो 6 होता है, लेकिन इसमें पहला नियरेस्ट आंसर 7 है, तो 7 is the correct answer. तो total number of principle farm management कितने होते हैं दोस्तों? 7 होते हैं। कौन कौन से होते हैं दोस्तों? पहला होता है प्रिंसिपल ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन और लॉ ऑफ रिटर्न। पहला कौन सा होता है दोस्तों? प्लीज पेन लेके बैठें, नोट डाउन करें, फिर से बोलता हूँ। लॉ ऑफ रिटर्न पहला प्रिंसिपल है, सेकेंड है कॉस्ट प्रिंसिपल, थर्ड है principle of substitution between inputs, fourth है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्रिंसिपल, फोर्थ है opportunity cost principle, and fifth one है principle of substitution between product, and next one है principle underlying decision involving time and uncertainty. दोस्तों, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, बहुत प्लीज़ ध्यान से सुनें। और पहला प्रिंसिपल ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन, इसको बोलते हैं law of returns, principle of cost, principle of substitution between inputs, principle of equi marginal returns, इसको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्रिंसिपल बोलते हैं, principle of substitute between product, principle underlying decision involving time and uncertainty. तो दोस्तों, इनको आप याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये कहीं भी पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, degreening of banana is done by. So दोस्तों, अब तक ये क्वेश्चन कम से कम 5 बार एग्जाम्स में मैं अपने वीडियोस में डिस्कस करा चुका हूँ पहले के क्वेश्चन पेपर्स में। तो डी ग्रीनिंग क्या होता है दोस्तों? डी और ग्रीनिंग, जो ग्रीन कलर होता है ना, उसको निकालने को क्या बोलते हैं? डी ग्रीनिंग बोलते हैं। तो ये किससे होता है दोस्तों? इथिलीन से होता है। किससे होता है? इथिलीन से होता है। तो डी ग्रीनिंग किसको बोलते हैं दोस्तों? इथिलीन को बोलते हैं। अब दोस्तों, ऑक्सीजन का मेन फंक्शन क्या है? एपिकल डोमिनेंस है। साइटोकाइनिन का सेल डिवीजन है। जिबरेलिन का क्या है? सेल एलोंगेशन और जो है इंटरनोडल लेंथ बढ़ाना।
दोस्तों इसके साथ ऑक्सीजन के कई सारे रूटिंग हार्मोन्स भी बोलते हैं इसको, रूटिंग करता है जो IAA जो होता है, इंडोल 3 एसिटिक एसिड होता है, तो IB वगैरह। तो ये दोस्तों इसके ऑक्सीजन के फंक्शन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है JNKV was the establish in the year. Jawaharlal Nehru Krishi Vishwavidyalaya इसका नाम है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन में 2-3 बार पूछा गया है, MP और छत्तीसगढ़ के एग्जाम्स में अक्सर पूछा जाता है। तो JNKV was establish किस ईयर में हुआ था दोस्तों? 1964 में। अब दोस्तों इसके साथ मैं आपको और बताता हूँ, 1962 में तो कुछ नहीं हुआ था। अगर यहाँ 1963 होता तो नेशनल सीड कॉरपोरेशन बन जाता, क्या NSC बन जाता, नेशनल सीड कॉरपोरेशन। और दोस्तों 1966 में क्या आया था उसका, नेशनल सीड कॉरपोरेशन का एक्ट आया था। कितना? 1960 में। कितना है दोस्तों एक्ट है कितना? 1966 सीड एक्ट जो आया था। और 1960 में सीड रूल आया था। क्या दोस्तों? सीड रूल आया था 1968 में। और 1969 में IIHR का स्थापना हुआ था। कब दोस्तों? 1978 में। तो इसको आप याद रखें। तो दोस्तों ये इसमें आपको मिल गए, आप इसको याद रखें। 1963 में नेशनल सीड कॉरपोरेशन, 1966 में सीड एक्ट और 1968 में सीड रूल। तो दोस्तों इन तीन क्वेश्चनों में से एक ना एक क्वेश्चन आंसर आज जरूर आता है एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थॉर्नलेस स्पीशीज ऑफ सिट्रस। तो दोस्तों जो सिट्रस की थॉर्नलेस स्पीशीज कौन सी है? तो ये है दोस्तों तहिती लाइम। तहिती लाइम जो है दोस्तों ट्रिपल होता है, ये सीडलेस भी होता है। क्या है दोस्तों? तहिती लाइम है। तो दोस्तों ग्रेपफ्रूट का साइंटिफिक नेम क्या होता है? सिट्रस पैराडिसी होता है। क्या होता है दोस्तों? सिट्रस पैराडिसी होता है। सिट्रॉन जो है ये ग्रेपफ्रूट का ही एक तरह से स्पीसीज है, इसको पर्शियन एप्पल बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? पर्शियन एप्पल बोलते हैं। पमेलो लार्जेस्ट सिट्रस होता है। कैसा दोस्तों? सबसे लार्जेस्ट सिट्रस होता है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद रखते आइए। Bunchy top of banana disease enter in India from which of the following country. इसमें यह पूछ रहा है कि जो बंची टॉप ऑफ बनाना जो डिसीज है वो किस कंट्री से हमारे देश में आया। तो दोस्तों सबसे पहले बंची टॉप बनाना के बारे में हम बताते हैं आपको कि बंची टॉप बनाना सबसे पहले फिजी में डिस्कवर हुआ था। कहाँ पर? फिजी में। तो ये भी बहुत बार पूछा गया कि दोस्तों बंची टॉप बनाना कहाँ पर डिस्कवर हुआ था? फिजी में डिस्कवर हुआ था। और दोस्तों हमारे देश में एंट्री कहाँ से हुई थी? मैं श्रीलंका से हुई थी। कहाँ से हुई थी? श्रीलंका से हुई थी। इसके बारे में बताते हैं दोस्तों, जो बंची टॉप है उसमें क्या होता है, जो बनाना की ऊपर की लीव्स होती हैं, जो बनाना की ऊपर की लीव्स होती हैं वो बंच बना लेती हैं बाकी लीव्स को छोड़ के, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? बंची टॉप बोलते हैं। दोस्तों इसमें हुआ है जो बंची टॉप किससे ट्रांसफर होता है ये दोस्तों, इसको कैबेज टॉप भी बोलते हैं दोस्तों, कैबेज टॉप भी बोलते हैं। Synonyms is also called as cabbage top, cabbage top. दोस्तों प्लीज इसको आप याद रखें, भूलना नहीं है। ये दोस्तों किससे किससे ट्रांसफर होता है, इसका वेक्टर क्या है? इसका वेक्टर है एफिड, पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा, पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा, याद रखिए प्लीज, पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा इसका नाम है एफिड का। ये वेक्टर है। ये वेक्टर क्या होते हैं दोस्तों, जो डिसीज को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसमिट करते हैं। नेक्स्ट सिक्स वन है क्वेश्चन है physiological basis of life. Physiological basis बोला है दोस्तों, फिजिकल नहीं है, फिजियोलॉजिकल बेसिस। अगर फिजिकल बेसिस अगर बोलते तो फिर इसका वाटर आंसर हो जाता है, लेकिन इसका क्या है, फिजियोलॉजी किसमें होती है, प्रोटोप्लाज्म में होती है। किसमें होती है दोस्तों, प्रोटोप्लाज्म में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has maximum productive of fruit. तो दोस्तों जैसे मालूम है महाराष्ट्र का एरिया में नंबर 1 है, किसमें, महाराष्ट्र का एरिया में नंबर 1 है। उत्तर प्रदेश जो है मैंगो के एरिया एंड प्रोडक्शन में नंबर 1 है, लेकिन ओवरऑल जो फ्रूट की प्रोडक्टिविटी है वो कहाँ पर है दोस्तों, तमिलनाडु है। तमिलनाडु ओवरऑल प्रोडक्टिविटी में नंबर 1 पे है। तो ये आप याद रखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पोमोलॉजी डेराइव्ड फ्रॉम। जो पोमोलॉजी जो वर्ड है, पोमोलॉजी is derived from, ये कहाँ से डेराइव हुआ है, मतलब कहाँ से आया है? तो pomology is a Greek word. कैसा है दोस्तों, pomology is a Greek word. अगर यहीं पर Agriculture या ओलेरीकल्चर होता तो कैसा होता दोस्तों, ये लैटिन वर्ड हो जाता। कैसा होता दोस्तों, लैटिन वर्ड हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है number 10, 5 inbred lines will leads to how many single crosses. 5 inbred lines जो हैं बनाने के लिए कितने हमें सिंगल क्रॉस बनाने पड़ेंगे? तो दोस्तों जब डबल होंगे कितना, 10 क्रॉसेस बनाने पड़ते हैं। ये तो याद करने वाला क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिए, 10 क्रॉसेस बनाने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है common form of DNA presenting living organism. तो दोस्तों जो डीएनए होता है, डीएनए तो अब तक देखो दोस्तों ये से जेड तक आ गए हैं, जेड डीएनए भी होता है, बहुत सारे डीएनए हैं नेचर में। तो आप कभी भी ये मतलब वो समझना कि सिर्फ 2 या 3 तरह के डीएनए बहुत सारे हैं। तो अभी जो कॉमन फॉर्म है जो इंसानों में पाया जाता है, मोस्ट ऑफ एनिमल्स और नेचर में पाया जाता है, कौन सा है दोस्तों, बी फॉर्म है। कौन सा है, बी डीएनए होता है। वाइब्रेट are the, vibrate क्या होते हैं दोस्तों, देखो ये बहुत अच्छा टर्म मिला है, ये देखो ऐसा बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन से पूछा जाता है। वाइब्रेट्स क्या होते हैं, जो इक्विवेलेंट टू हाइब्रिड्स, बिल्कुल सही है, इक्विवेलेंट हाइब्रिड्स हो सकते हैं। हाइब्रिड प्रोपोगेटेड बाय क्लोन्स, ये तो नहीं होगा। एपोमिक्टिक हाइब्रिड ये भी हो सकता है, साइब्रिड्स ये भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों इसमें एक जो कॉमन पॉइंट है उसके बारे में बताएंगे। ये जो वाइब्रिड्स जो होते हैं ना, वाइब्रिड्स क्या होते हैं, तो फैकल्टेटिव एपोमिक्टिक जो होते हैं सेल्स या प्लांट्स, उनको उनके हाइब्रिड से बनता है। तो इसका सही आंसर क्या हुआ, सी हो गया, एपोमिक्टिक हाइब्रिड। ये कैसे होता है, इसको क्या बोलते हैं? देखो हाइब्रिड का जो मैं डेफिनेशन आप सुनिए प्लीज ध्यान से। Progeny obtained from crossing of two facultative apomictic seedlings that produce through facultative apomixis. फिर से सुनिए, progeny obtained from crossing of two facultative apomictics that produce through facultative apomixis. दोस्तों जो फैकल्टेटिव प्लांट प्रोजेनी होगा उनके जो है ना उससे ये बनेगा क्या, जो हाइब्रिड है इसको एपोमिक्टिक हाइब्रिड बोलते हैं। अगर दोस्तों इनकी सेल का हाइब्रिड से बना दे तो एपोमिक्टिक हाइब्रिड भी बन जाता है। तो ये टर्म पर डिपेंड करता है, आपको जस्ट कंसेप्ट समझ आना कि ये किससे बनना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, growth regulator isolated from yam is. तो दोस्तों जो याम है, याम से जो ग्रोथ रेगुलेटर एक्सट्रैक्ट हुआ है उसको क्या बोलते हैं इनमें से? तो दोस्तों देखो एक सबसे पहले बताता हूँ, जो जब याम से सबसे ज़्यादा जो निकलता है, क्या निकल रहा है अभी, जो याम है इससे डायोसजेनिन निकल रहा है। क्या निकल रहा है बेटो? डायोसजेनिन, डायोसजेनिन निकल रहा है, याद रखिए डायोसजेनिन इससे सबसे ज़्यादा निकलता है। लेकिन यहाँ पर ये ऑप्शन में नहीं है, तो इसका देखिए क्या है, ट्राइकोंटोल नहीं है, ब्रेसिकेसिन नहीं है, बेटलिन नहीं है, लुनुलेरिक एसिड नहीं है। तो ये दोस्तों इनमें से जो सही आंसर क्या है इसका, तो इसका दोस्तों सही आंसर क्या है? तो दोस्तों जो ट्राइकॉन्टिनल जो होता है ना, जो वैक्सी प्लांट्स होते हैं उनकी क्यूटिकुलम में पाया जाता है। किसमें? जो वैक्सी प्लांट्स जो होते हैं उनकी क्यूटिकुलम में पाया जाता है, याद रखिए। ब्रेसिकेसिन जो होता है, ब्रेसिकेसी जो फैमिली के प्लांट है जैसे ब्रेसिकोलोजेसी वगैरह, गोभी वगैरह, उसमें पाया जाएगा। और ये बेटासिन जो है ना याम में पाया जाता है। तो दोस्तों यही सबसे इम्पोर्टेंट है, आप याद रखिए। ट्राइकोंटिनॉल का भी बारे में बहुत पूछा जाता है। और दोस्तों जो लुनारिक एसिड है फ्रूट्स में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, oil content in soybean is. दोस्तों सोयाबीन में ऑयल कंटेंट कितना होता है? तो इसका आंसर तो आप लोगों को सबको मालूम ही होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कितना होता है दोस्तों? 20%। लेकिन आपको हम एक क्वेश्चन पूछते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि सोयाबीन में प्रोटीन कंटेंट कितना होता है, सोयाबीन में प्रोटीन कंटेंट कितना होता है, इसी में आंसर भी है इसका, तो आप इसको याद रखिए। दोस्तों अगर यहीं पर ग्राउंड नट होता है, ग्राउंड नट में ऑयल कंटेंट कितना होता है? अप्रोक्स 40 प्लस होता है, 43 45 तक होता है। तो ये आप याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
और जो अपना सरसों होता है मस्टर्ड में नियर अबाउट 30 to 33% oil होता है। Leafless variety of pea, next question है लीफलेस वैरायटी ऑफ पी, इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? बोलने में तो लीफ वाली है, ये भी लीफ वाली है, टी है। अपर्णा, ये क्या इसका आंसर दोस्तों? अपर्णा। इसका एक और है जो अफीला, क्या है दोस्तों? अफीला जो है ना, अफीला में पाया जाता है, ये भी कैसी है? अफीला लीफलेस पी है। ये आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। Extend teaching method focused to, जो एक्सटेंशन टीचिंग मेथड्स होती हैं वो किस पर फोकस करती हैं? पहले तो आप दोस्त समझते हैं जो एक्सटेंशन टीचिंग मेथड्स होती हैं वो किस तरह की होती हैं, फॉर्मल होती हैं कि इनफॉर्मल होती हैं, आपको पहले समझना पड़ेगा। तो ये दोस्तों बेसिकली किस पे फोकस करते हैं? लर्नर पर फोकस करते हैं कि देखो लर्नर की लैंग्वेज देखनी पड़ेगी, लर्नर का जो स्टैंडर्ड है समझने का वो देखना पड़ेगा, उसी हिसाब से जो एक्सटेंशन ऑफिसर्स होते हैं उनको वो टीच करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है national agriculture insurance scheme is started in, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में दोस्तों। कब हुआ था? 1999। कब हुआ था दोस्तों? 1999 शुरू हुआ था। कब? 1999। और दोस्तों अगर यहीं पर 1998 की बात आ जाती तो ये क्या है, जो केसीसी शुरू हुआ था ना दोस्तों, ये कब हुआ था? 1998 में हुआ था। कब? 1998 में। केसीसी कब हुआ था दोस्तों? 1998 में हुआ था। तो ये आप केसीसी 1998 और जो है ना इंश्योरेंस स्कीम है 1999 में हुआ था। लीवी प्राइस अप्लाइज टू, दोस्तों जो लीवी प्राइस होती है किस पे अप्लाई करते हैं इसको? लीवी का मीन्स क्या होता है? लीवी का मीन्स होता है किसी के ऊपर चार्ज करना, किसी के ऊपर टैक्स लगाना, किसी के ऊपर चार्ज लगा देना। तो दोस्तों जो ट्रेडर्स जो होते हैं ना, ये उनके ऊपर अप्लाई की जाती है। किसके ऊपर होती है? ट्रेडर्स, ये फार्मर्स के ऊपर नहीं होते। बहुत सारे लोग इसको गलती से फार्मर्स लगा देते हैं। तो traders is the correct answer. तो लीवी प्राइस क्या होती है? देखो दोस्तों लीवी का मीन्स होता है टैक्स और चार्ज, जो चार्ज किया जाता है तो ट्रेडर्स के ऊपर का चार्ज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है IPS 147-1 variety grown in Madhya Pradesh is of, दोस्तों ये किसकी वैरायटी है? IPS जो है जो किसकी वैरायटी है? तो ये कोगो की वैरायटी है। किसकी दोस्तों? कोगो। अब इसको देखो रागी MP में होता नहीं है, एक स्वान और ये कुटकी ये बहुत माइनर क्रॉप है। तो ये जो है ना IPS ये भी बहुत निग्लेजिबल होता है दोस्तों, ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन ये किसकी वैरायटी है? कोडो की वैरायटी है।
Next important question, very important, SRI techniques of paddy has been evolved, involve नहीं इवॉल्व, कहाँ पे इसका इजाद हुआ? तो जो श्री मेथड है जो कहाँ पर इजाद हुई दोस्तों? मेडागास्कर में हुई थी। कहाँ पर हुई थी दोस्तों? मेडागास्कर में हुई थी। तो दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि जो श्री मेथड के थ्रू सीडलिंग कितने दिन में तैयार होती है, इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। प्लीज़ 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 बने रहिए दोस्तों, सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये पहला पार्ट है दोस्तों, क्योंकि इसमें 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन डिस्कस करना इतना ईजी नहीं है, तो इसके नेक्स्ट पार्ट में बाकी क्वेश्चंस का हम डिस्कस कराएंगे 50 के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first irrigation commission in India was founded in. तो दोस्तों इरिगेशन कमीशन की बात हो रही है, इरिगेशन कमीशन कब बना था हमारे देश में? कब बना था दोस्तों इरिगेशन कमीशन? 1991 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 1991 में बना था। Irrigation commission in India is established in 1991, is formed in 1991। Kera disease of paddy is caused due to the, सबको मालूम है दोस्तों, इसके बारे में ज़्यादा नहीं है। किससे होता है, किससे होता है दोस्तों? Zinc deficiency. अब दोस्तों बोरॉन से क्या होता है? देखो दोस्तों बोरॉन से होता है, क्या होता है, रेड रॉट और ब्राउन रॉट बोलते हैं, और इसे फ्रूट क्रैकिंग भी होता है। किससे? Fruit cracking, red rot, brown rot जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, बोरॉन की डेफिशिएंसी से होता है। नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी से प्लांट बोने रह जाते हैं, ड्वार्फिज्म हो आती है प्लांट्स में। कॉपर की डेफिशिएंसी में कफिंग होता है, किसमें दोस्तों? कपिंग होती है। और स्पेशल सिट्रस में डाइबैक डिसीज होती है, किस? सिट्रस में डाइबैक डिसीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following two crops are responsible for the 75% production of pulses in India? देखो दोस्तों वो बोला है 75% जो प्रोडक्शन होता है वो किन दो क्रॉप से होता है? ग्राम एंड मूंग। तो ग्राम तो ठीक है, मूंग बहुत कम होता है, इससे ना तो पी होता है, ग्राम पी से ना अरहर होता है। तो दोस्तों ये इसका आंसर हो जाएगा ये ग्राम एंड पी, क्योंकि चना जो है ना सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा कल्टिवेट करने वाली क्रॉप है क्या? ग्राम। तो ये देखो कंसेप्ट है, कंसेप्ट इतना सॉल्व हो गया। Seed rate of niger, seed rate of niger बहुत बार पूछा गया दोस्तों, 5 से 8 kg होता है, आप याद रखिए कितना, 5 से 8 kg होता है, तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। ये 12 से 15 kg भिंडी का होता है। देखो भिंडी का अगर समर में लगा रहे हो तो आपको 17-18 kg तक भी जाएगा, लेकिन अगर इसको आप रेनी में लगा रहे हो तो 10 से 12 kg means 12 kg आपका आता है। Which is neem originated antitoxicant है, एंटीऑक्सीडेंट नहीं टॉक्सिकेंट है। Which is neem originated toxicant है।
तो इसका जो सही आंसर क्या है? मेलियन ट्रॉयल है। क्या है दोस्तों? मेलियन ट्रॉयल। क्या है आंसर? मेलियन ट्रॉयल है डियर फ्रेंड्स। तो जो एकोरिन होता है वो किसमें पाया जाता है? एकोरस कैलिमस में पाया जाता है। किसमें? स्वीट फ्लैग, आपने देखा होगा एकोरस कैलिमस में पाया जाता है स्वीट फ्लैग में। और करंज किसमें पाया? करंजिन किसमें पाया जाता है? करंज में, पोंगेमिया पिन्नाटा, करंज। और जो एनोनेन जो होता है ना, एनोडिन जो होता है ये किसमें पाया जाता है दोस्तों? एनोनिन जो होता है एनोनियस जो फ्रूट्स होते हैं, सीताफल, हनुमान फल, उसमें पाया जाता है। तो देखो दोस्तों इसमें 4 से 5 क्वेश्चन डिस्कस हो चुके हैं। चलो बहुत मजा आ रहा है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। How many agro climate zones are in Madhya Pradesh? तो दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश में कितने एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स हैं? स्पेशल ये विथ रेफरेंस ऑफ एमपी के बारे में बात हो रही है दोस्तों। तो कितने हैं? 11 हैं। हमारा एमपी बहुत बड़ा है दोस्तों, राजस्थान के बाद सबसे बड़ा पार्ट है। तो कितने हैं? एग्रो क्लाइमेटिक जोन है, इकोलॉजिकल जोन नहीं है दोस्तों, क्लाइमेटिक जोन है। कंसेप्ट याद रखिए। Which of the following is the not a flowering hormone? देखो दोस्तों इसमें आपको सब देंगे। फ्लोरिजन में फ्लावर आ रहा है तो है, एंथेसिन में एंथेसिस में फ्लावर आ रहा है, वर्नेलिन में आ रहा है वर्नेलिन है, लेकिन जो फॉस्फोन डी ये क्या है दोस्तों? ये केमिकल है, ये is not a hormone. Lasso is another name of the which herbicide? तो दोस्तों आपको नाम है कि लासो किसको बोलते हैं? अलाक्लोर को बोलते हैं। ये सब सोयाबीन में सबसे ज़्यादा पड़ने वाला जो है हर्बिसाइड है। तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? पोस्ट इमरजेंट है, ये लासो बोलते हैं। कैसे बोलते हैं? ये पोस्ट इमरजेंट है, याद रखिए। कैसा है? पोस्ट इमरजेंट है, याद रखिए। सोयाबीन में डलने वाला सबसे ज़्यादा है लासो। आप दोस्तों सिमेजान को क्या बोलते हैं दोस्तों? सिमेजान को बोलते हैं दोस्तों अपन प्रिंटॉप बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? प्रिंटॉप बोलते हैं। बीटा क्लोर को मचेटे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बीटा क्लोर को मचेटे बोलते हैं। अट्राजाइन को अट्रेक्स बोलते हैं दोस्तों। अट्राजाइन को क्या बोलते हैं? अट्रेक्स। अट्राजाइन को क्या बोलते हैं? अट्रेक्स होता है। बीटा क्लोर को क्या बोलते हैं? मचेटे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मचेटे। सिमेजाइन को क्या बोलते हैं दोस्तों? प्रिंटॉप बोलते हैं। ये इनके ट्रेड नेम्स हैं। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको एक बार में स्पीड ज़्यादा लग रही है क्योंकि क्वेश्चंस ज़्यादा हैं तो आप इसको दोबारा भी सुन सकते हैं वीडियो को। Which of the following bacteria is aerobic and non symbiotic? देखो दोस्तों एरोबिक की बात कर रहा है, aerobic. Which of the following bacteria is aerobic and non symbiotic? तो दोस्तों वो क्या बोल रहा है? एरोबिक की बात हो रहा है। एनारोबिक की अगर बात करता है तो यहाँ पे इसका आंसर क्लोस्ट्रीडियम हो जाता है, क्योंकि क्लोस्ट्रीडियम क्या होता है? एनारोबिक में रहता है। वो ये बहुत ही डेंजरस बैक्टीरिया है, इसको तो काट देना चाहिए, ये बोटुलिज्म करता है।
तो दोस्तों इन तीनों में से आप बताएंगे एरोबिक है मीन्स इसको एयर की उपस्थिति में काम करता है। तो देखो एजोस्पिरिलम तो सिम्बायोटिक है, राइजोबियम भी आपको पता है सिम्बायोटिक है, ये भी प्लांट्स में एसोसिएशन करता है और ये राइजोबियम भी करता है। तो दोस्तों मेरे इसमें बचा कौन सा है? एजोटोबैक्टर। एजोटोबैक्टर नाइट्रोजन फिक्सेशन तो करता है बट सिम्बायोटिकली नहीं करता, ये फ्री लिविंग है। कैसा है दोस्तों? फ्री लिविंग है। एजोस्पिरिलम क्या करता है? एसोसिएट करता है, राइजोबियम लेगुमिनस में पाया जाता है। तो एजोटोबैक्टर कैसा? फ्री लिविंग है, ये सिस्ट फॉर्म है। ये देखो इसके बारे में आपको हम एक और बताते हैं, इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, याद आ गया। ये एसिड सॉइल में नहीं पाया जाता है, ये या तो न्यूट्रल सॉइल में पाया जाएगा या फिर अल्कलाइन सॉइल में पाया जाएगा। आप इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। तो एजोस्पिरिलम आपको पता है एसोसिएट करता है किसमें? प्लांट्स में, राइजोबियम अपने लेगुमिनस में पाया जाएगा। और क्लोस्ट्रीडियम के बारे में हम आपको बताते हैं, जब भी गंदा खाने से आपको जो बोटुलिज्म बोलते हैं ना, दस्त लगना, उल्टियाँ होना, वो किससे होते हैं दोस्तों? ये क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम से होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी पूछा जाता है। Temperature of cold waves is less from normally how many degrees? तो दोस्तों जो कितना होता है इसका आंसर है ए, 6 to 8 degree centigrade कम होता है उससे। कितना होता है दोस्तों? वो टेम्परेचर ऑफ कोल्ड वेव्स जो होती है ना, इनका टेम्परेचर कितना नॉर्मली कम होता है डिग्री में, तो कितना होता है? 6 से 8 डिग्री कम होता है। How many elements are found essential for to plant? तो देखो ये इसमें बोला कि कितने सारे एलिमेंट्स हैं जो प्लांट के लिए एसेंशियल हैं, पाए गए हैं। तो ये कितने हैं दोस्तों? 17 हैं। कितने हैं? 17 हैं। और 17 वन कौन सा है दोस्तों? निकिल है। आप इसको याद रखिए, कौन सा है? निकिल है। ये दोस्तों एसेंशियलिटी ऑफ प्लांट न्यूट्रिएंट किसने दिया था? आर्नन ने दिया था। किसने दिया था? आर्नन ने। कब लिया था? 1939 में दिया था। कब दिया था दोस्तों? 1939 में। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं दोस्तों, याद रख लीजिए। इन बैक्टीरिया, क्या दोस्तों, in bacteria oxidation of one molecule glucose release. देखो दोस्तों अपन में क्या है, इन बैक्टीरिया में कितना बनता है? 38 बनता है। कितना बनता है? 38। यहाँ पर बेनिफिट ही पूरा टोटल बनने की बात हो रही है। और अपन ह्यूमन बॉडी में कितना बनता है दोस्तों? 36 बनता है। हमें तो क्या होता है, 2 ATP हमारे जो हैं खर्च हो जाते हैं। तो हमको अगर नेट गेन बेनिफिट 32 और 34 ATP का आता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर क्या है? 38 ATP। Bacteria कितना ATP बनाते हैं? 38। नेक्स्ट है which of the following is not a C4 plant. देखो दोस्तों C4 plant, maize C4 plant है, साइप्रस रोटन मोता C4 है, अमीरंत C4 है, बार्ले। तो दोस्तों जो बार्ले है ना, ये कैसा है? ये C3 plant है। कैसा है दोस्तों? ये C3 plant है। कैसा है दोस्तों? C3 plant है। नेक्स्ट है length of Guntur chain is, तो 66 फीट होती है। रट लो दोस्तों, बहुत बार आया है, इसको ज़्यादा मर रहे हैं। बाइपोलरिस अब माइको Myco herbicide is used against which weed. तो जो बाइपोलरिस जो होता है माइको हर्बिसाइड है, ये किस वीड के अगेंस्ट इसको हम यूज करते हैं? सोरगम हेलेपेंस है, फेलेरिस माइनर है, ओपनसिया है, लेंटना है। देखो ये ओपनसिया लेंटना तो ये वीड क्या, ये तो मेन खेत में तो होते ही नहीं है, आपको पता है, ये होंगे तो या हेज वगैरह के रूप में होंगे। तो फाइलेरिस माइनर ये वीड होता है, ये इसमें इसको यूज नहीं करते हैं। तो किस में करते हैं? सोरगम हेलेपेंस में करते हैं। किसमें? सोरगम हेलेपेंस में करते हैं। नेक्स्ट हमारा important question, self incompatibility is helpful for the development of. देखो दोस्तों सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी की बात कर रहा है, अगर कोई प्लांट सेल्फ इनकम्पैटिबल है, इसका मीनिंग क्या है कि सेल्फ मीन्स खुद के, इनकम्पैटिबल मतलब पोलन ग्रेन्स अपनी खुद की ओवरी को फर्टाइल करने में असमर्थ है, सेल्फ इनकम्पैटिबल है। पोलन फंक्शनल है, पोलन फंक्शनल है, प्लीज याद रखिए पोलन फंक्शनल है, बट वो खुद के ही सेल्फ पोलिनेशन करता है, तो वो जो है ना कुछ कारणों से उसमें फर्टिलाइजेशन मीन्स या तो जर्मिनेशन नहीं होता है या फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है। तो ये अगर इस प्लांट में क्या बोल रहा है कि एक जो सेल्फ इनकम्पैटिबल ऐसा ही है वो किसके डेवलप करने में हेल्पफुल है, तो synthetic variety, hybrid variety, pollen variety और कंपोजिट वैरायटी। तो दोस्तों इसका सही आंसर है हाइब्रिड वैरायटी। बहुत सारे लोग इसका आंसर कुछ का कुछ दे रहे हैं, लेकिन सही आंसर क्या है दोस्तों? Hybrid variety is the correct answer. क्योंकि दोस्तों जो इसमें बुक्स में शायद इसका आंसर सी दिया हुआ है, तो ये तो कैसे भी नहीं हो सकता है। देखो अब कैसे बताऊंगा, जो आप सेल्फ इनकम्पैटिबल होता है उसको हम फीमेल प्लांट की तरह यूज करते हैं। कैसे? फीमेल प्लांट की तरह यूज करते हैं। तो अब ये फीमेल प्लांट की तरह यूज हो गया, और जो दूसरी वैरायटी लाएंगे, जो मेल वैरायटी लाएंगे, उसको क्या करते हैं दोस्तों, उसको उससे अपन पोलन ग्रेन्स लेते हैं। तो इसमें क्रॉस कराते हैं इजीली, इसको क्रॉस के लिए ओपन छोड़ देते हैं, तो हाइब्रिड वैरायटी डेवलप हो जाती है। यही सीड प्रोडक्शन का सबसे बड़ा प्रिंसिपल है। अभी आजकल जो सीड हाइब्रिड जो सस्ते आ रहे हैं कुछ क्रॉप्स के, वो सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी यूज करके करते हैं। लैंड इक्विवेलेंट रेशो use to evaluate क्या करते हैं दोस्तों, लैंड इक्विवेलेंट रेशो से क्या करते हैं, ये किसकी है लैंड इक्विवेलेंट रेशो, इससे क्या करते हैं दोस्तों, इंटरक्रॉपिंग में इसको कैलकुलेट करते हैं। किसके लिए? स्पेसिंग देख के स्पेसिंग जज करते हैं। Heat transfer soil mainly occurs through, दोस्तों हीट ट्रांसफर क्या होता है? देखो हीट का ट्रांसफर तीन तरह से होता है, कंडक्शन, रेडिएशन एंड कन्वर्जन। तो देखो दोस्तों कन्वेक्शन, रेडिएशंस तो आपने देखेंगे होती नहीं है। रेडिएशंस में क्या होता है, रेडिएशंस जो होती है ना ये उसमें होती हैं।
एमपीटी में जैसे वातावरण में। कंडक्शन मीन्स होता है एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल, तो ये हो सकता है, क्या हो सकता है, कंडक्शन हो सकता है। अब कन्वेक्शन, कन्वेक्शन क्या होता है दोस्तों, ये भी नहीं होता है। इसमें क्या होता है, कन्वेक्ट होती हैं, तो कन्वेक्शन भी नहीं होता, तो कंडक्ट होते हैं, particle to particle heat transfer होता है, तो इसको क्या बोलते हैं, कंडक्शन बोलते हैं। Which of the following is a not a zinc deficiency, तो दोस्तों which of the following is not a zinc deficiency, क्या नहीं है, खैरा डिसीज जो है राइस का वो जिंक डिफिशियंसी है। Frenching of citrus zinc deficiency है। डाईबैक ऑफ सिट्रस ये नहीं है, मैंने इसका बारे में भी आपको आगे डिक्लेयर कर दीजिए। किसका होता है डाईबैक, कॉपर डेफिशिएंसी से होता है। किससे होता है, कॉपर से होता है। White tip of maize zinc deficiency है। दोस्तों स्टार लगा लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है NAIP was started on, ये क्या है दोस्तों, नेशनल एग्रीकल्चर इनोवेटिव प्रोजेक्ट जो है प्रोग्राम है, इनोवेशन प्रोग्राम कब शुरू हुआ था, जुलाई 2006 में हुआ था। कब शुरू हुआ था दोस्तों, जुलाई 2006 में हुआ था। For one talk how many flash card should be used, तो दोस्तों एक टक बात करने के लिए कितने फ्लैश कार्ड यूज करना चाहिए, 10 वो करते हैं। तो दोस्तों 10 से 12 फ्लैश कार्ड। फ्लैश कार्ड क्या होता है दोस्तों, flash card is a card bearing information both side. क्या करते हैं, दोनों साइड इंफॉर्मेशन रहती है। दोनों साइड क्या होते हैं, एक तरफ क्वेश्चंस रहेंगे तो दूसरी तरफ आंसर्स रहेंगे, दोनों तरफ इसमें होते हैं, क्या होते हैं, इंफॉर्मेशन होते हैं, जिसको हम एड्स के लिए यूज करते हैं। National Institute of Agriculture Marketing is located कहाँ पर है दोस्तों, जयपुर में है, कोई बड़ी बात नहीं है। भोपाल में क्या है, सॉइल का है, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का है। दिल्ली में बहुत सारे हैं। मुंबई में का है फिशरी, वो है फिशरीज का जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है, फिशरीज एजुकेशन वाला। For planting of Napier grass how many root slips are required, तो दोस्तों देखो ये क्या है, कितनी सारी स्लिप्स इसमें चाहिए नेपियर ग्रास को प्लांट करने के लिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर तो क्या है, 27,000 चाहिए हमको, कितनी, 27,800। लेकिन जब तक हमको इसकी स्पेसिंग मालूम नहीं होगी तब तक हम कैसे करेंगे। तो दोस्तों इसकी स्पेसिंग कितनी होती है, 60 × 50 सेंटीमीटर। कितनी होती है दोस्तों, 60 × 50 सेंटीमीटर। क्या होता है दोस्तों, 60 × 50 सेंटीमीटर स्क्वायर, इस पर इतना लगाते हैं, तो याद रखिए दोस्तों। नेक्स्ट है power tiller manufacture in India was started in the collaboration of which country, America, Russia, चाइना और जापान। तो दोस्तों हमने क्या किया था, जो पॉवर्टी लैब बनाया था वो जापान के कोलाबोरेशन से बनाया था। किससे? जापान के कोलाबोरेशन से बनाया था। Next question, tuber crop which is rich in protein. Tuber crops की बात करा दोस्तों, tuber crop which is rich in protein, तो कौन सा होता है दोस्तों? कोलोकेसिया होता है। देखो इसमें भी प्रोटीन होती है, 2% होती है, इसमें थोड़ा बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कोलोकेसिया में थोड़ा ज़्यादा प्रोटीन होती है। तो क्या आंसर है? सी होता है। Biosuper is a made of, biosuper दोस्तों बायोसुपर में क्या होता है? रॉक फॉस्फेट एंड सल्फर होता है। क्या होता है? रॉक फॉस्फेट एंड सल्फर होता है। तो जिंक नहीं होगा, ये गलत है। ये ऑर्गेनिक मैन्योर ये गलत है, ये तो वैसे ही ऑर्गेनिक मैन्योर से गलत हो गए। तो क्या रॉक फॉस्फेट प्लस सल्फर होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the example of companion cropping. Companion cropping कौन सी होती है? जो ऐसी क्रॉप्स होती हैं दोस्तों जो हम इसको डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए यूज करते हैं। अब ये डिफरेंट पर्पस क्या होते हैं, या तो स्पेस यूटिलाइजेशन हो सकता है, या हमें प्रोडक्ट बढ़ाने के लिए होता है, हो सकता है। तो ये क्या होता है, डिफरेंट पर्पस के लिए इसको यूज करते हैं। तो ये क्या है दोस्तों, शुगर और potato, potato mustard, potato radish. तो दोस्तों सही आंसर क्या है? ये पोटैटो। जब क्या शुगर केन जो छोटा होता है तब इसमें क्या है, इजीली पोटैटो हम लगा दे जाते हैं। तो A is the correct answer. In India mechanization index is highest for which crop. Mechanization की बात कर रहा है दोस्तों, तो हमारे इंडिया में वीट एक ऐसी क्रॉप है जिसको हम हाथ ना लगाएं, टोटल सोविंग से लेके हार्वेस्टिंग पैकिंग इसमें आराम से हो जाती है। आजकल पैडी में भी मोस्ट ऑफ 90% हो गया है, लेकिन इसमें भी हमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। Pusa Bedna is variety watermelon cross of. तो दोस्तों जो पूसा बेदना है इसको याद रखिए, बहुत बार पूछी गई है। ये वाटरमेलन की वैरायटी है, किस किस का क्रॉस है? तो दोस्तों ये है पूसा रसल टेट्रा 2, ये इधर करना है, इसको इधर करना है, tetra 2 and Pusa Rasal, B is the correct answer. तो दोस्तों ये क्या है, देखो इसके बारे में आपको बताता हूँ। जो है पूसा बेदना ट्रिप्लॉइड वैरायटी है, कैसी है दोस्तों? ट्रिप्लॉइड है, सीडलेस है। कैसी दोस्तों? सीडलेस है। ये किसके द्वारा डेवलप किया है? डॉक्टर केहारा के द्वारा डेवलप किया है। ये तीनों सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Pant Ufar is a variety of, क्या है दोस्तों? Pant Ufar is a variety of. Pant Ufar किसकी वैरायटी है दोस्तों? ये पी की वैरायटी है। किसकी दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी नहीं है, फिर भी लोगों ने पूछ लिया इसको, तो पी की वैरायटी है। दोस्तों यहाँ के बाद हम आपको सेकंड पार्ट में कराएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। दोस्तों इस वीडियो को अगर आपको मज़ा आया है तो प्लीज़ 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 शेयर कर दीजिए, प्लीज़ शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, लाइक करें। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, बने रहिए और प्लीज़ प्लीज़ पढ़िए पढ़िए पढ़िए, अपने माँ बाप की इच्छाओं को साकार कीजिए, खुश रहिए। धन्यवाद।
Hello guys, मैं राजकुमार धाकड़ स्वागत करता हूं आपका Raj Agriculture Education channel में। दोस्तों आज हम assistant director of agriculture MPPSC।